ये है एपी न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं aakhar prahari. खबरों की पड़ताल।
रोहतास जिले के करगहर प्रखंड की अधिकतर पंचायतों के पंचायत भवन में दिन रात ताला लटका रहता है। पंचायत स्तरीय कर्मियों को नहीं मिलने से लोगों को आवास, वृद्धा पेंशन, कन्या विवाह योजना, कबीर अंत्येष्टि योजना समेत विभिन्न कार्यों के लिए दर दर भटकने की नौबत रहती है। लाखों रुपए खर्च से बना शिवन पंचायत भवन बरसों से नकारा साबित हो रहा है। ग्रामीण लाल बहादुर सिंह ने बताया कि साल में दो दिन 15 अगस्त व 26 जनवरी को राष्ट्रीय ध्वज फहराने के लिए ही इस पंचायत भवन का ताला खोला जाता है। अन्य दिनों यहाँ पंचायती स्तरीय किसी भी कर्मी का दर्शन दुर्लभ रहता है। विभिन्न कार्यों को लेकर पंचायत सचिव को ढूंढने के लिए लोगों को प्रखंड कार्यालय से मुखिया के घर तक चक्कर काटना पड़ता है। पंचायत स्तरीय कर्मचारियों को पंचायत भवन पर रहकर कामकाज नहीं निपटाए जाने से पंचायत प्रतिनिधियों को ग्रामीण के कोप का शिकार बनना पड़ता है। ग्रामीणों की बात तो दूर, कई पंचायत में वार्ड सदस्य भी अपने पंचायत में तैनात रोजगार सेवक, किसान सलाहकार, पंचायत सचिव व आरटीपीएस कर्मी को नहीं पहचानते हैं। पंचायतों में तैनात अधिकतर कर्मी प्रखंड कार्यालय में महज हाजिर बनाकर ही अपनी ड्यूटी पूरी कर रहे हैं। पंचायत में आवास सहायक के नियमित रूप से नहीं रहने से प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभुकों को किस्त की राशि के लिए भी महीनों टकटकी लगानी पड़ती है। पंचायत भवनों पर कर्मियों के नियमित रूप से नहीं रहने के कारण पंचायत वासियों को सुविधाओं से वंचित रहना पड़ रहा है। जाति, आवासीय आय आदि प्रमाण पत्रों को बनवाने के लिए इन पंचायतों के लाभुकों को आज भी प्रखंड कार्यालय स्थित आरटीपीएस काउंटर पर ही पहुंचना पड़ रहा है।